नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Vrisabh Rashi Faladesh 15/5 से लेकर 15/6 के बीच में कैसा रहेगा वृषभ राशि वाले व्यक्ति पर्सन का 30 डेज का पीरियड। वृषभ राशि वाले ने अभी तक 15-17 दिन निकाले हैं, वो कैसे निकाले हैं वो आपको मालूम है, क्योंकि आपने बहुत ही तकलीफ़ में ये सब दिन निकाले हैं। आगे और भी ये जब वीडियो आप देख रहे हो तभी भी 12 से 10 दिन आपके लिए बाकी है, तो आपको उसको थोड़ा ध्यान से निकालना होगा, थोड़ा अपनी हर एक चीज़ के ऊपर कॉन्सेंट्रेट करके निकालना होगा। डिसीजन जो भी आप ले रहे हो, जो भी आप सोच रहे हो, वो प्लानिंग कैसे करना, क्योंकि अभी भी आपको नुकसान घाटा ज़्यादा हो गया है, अस्पताल के चक्कर आपने ज़्यादा काटे हैं, तो अभी भी थोड़ा ध्यान रख के चल, चलना ज़रूरी है। अस्पताल, पुलिस थाना, घाटा, नुकसान, कन्फ्लिक्ट, झगड़ा, फसाद, ये सब चीज़ें अभी आपके साथ बन रही है। लेकिन आने वाला टाइम थोड़ा आपके लिए सही रहेगा 15/5 के बाद। लेकिन शुक्र यहाँ वक्री है और सूर्य चंद्र सब साथ में बैठे हुए राशि के अंदर, तो भी आपको आपकी जो मानसिकता है वो थोड़ी नेगेटिव काम करेगी, उल्टे विचार, उल्टी सोच काम करेगी, उल्टा डिसीजन भी आप ले सकते हो। तो ये भी आपको प्रिकॉशन रखना है 30 डेज़ के अंदर। यहाँ 24/5 से बुध महाराज आ जाएंगे, ये आपके सेकंड हाउस में आने वाले हैं, तो ये आपके लिए थोड़ा एक प्लस पॉइंट माना जाएगा। पैसे पानी, बैंक से रिलेटेड जो भी काम है आपके कुटुंब फैमिली में आप अच्छी तरह से पेश आओगे, अच्छी आपकी थोड़ी नामना होगी, उसमें कोई आपके लिए काम बन सकते हैं या आपको कुटुंब फैमिली आगे कर सकती है। बैंक में जो रुके हुए काम है वो भी आने लगेंगे, बनने लगेंगे, पैसे आने लगेंगे। पैसों से लगती चीज़ों में जो रुकावट थी वो कुछ ना कुछ मूवमेंट उसके आने दिखेगी। जो भी कंसल्टेंसी से या कमीशन से काम कर रहे हैं, ट्रेडिंग से काम कर रहे हैं, शेयर सट्टे से काम कर रहे हैं, उनके लिए ये टाइम थोड़ा अच्छा माना जाएगा 30 डेज़ का पीरियड, क्योंकि बुध खुद मिथुन राशि में भ्रमण करने वाला है और गुरु शनि आपका बैठा हुआ है भाग्य स्थान में, मंगल दशम स्थान में बैठा हुआ है। जैसे मंगल मीन राशि में आ जाएंगे फिर लोगों की इम्यूनिटी बढ़ने लगेगी, फिर कामकाज बढ़ने लगेगा। शुक्र यहाँ वक्री हो रहे हैं। शुक्र जब भी वक्री होते हैं वो ज़्यादातर 3 साल 2 साल के अंदर वक्री होते हैं, 4 साल के अंदर। तो फिल्म जगत या इंडस्ट्री से, बॉलीवुड इंडस्ट्री से, टेलीवुड, बॉलीवुड, उसमें कोई बड़ी हस्ती का निधन होता है, वो बड़ी लॉस होती है उनको। और अभी भी शुक्र वक्री चल रहा है तो सभी सब ठप है। देखिए कोई भी मनोरंजन की चीज़ें नहीं चल रही है, कोई भी फिल्म जगत, फैशन जगत सब अभी धरा का धरा बैठा हुआ है। इसलिए शुक्र जब भी वक्री होते हैं तो अभी भी शुक्र वक्री ही चल रहे हैं, तो अभी भी ऐसा बोला जाएगा कि फिल्म जगत से अभी भी कोई बड़ी हस्ती का निधन हो सकता है, अलविदा भी बोल सकते हैं अपने को, क्योंकि शुक्र जब भी वक्री होते हैं तो वो ज़्यादातर रेट्रोगेट जो भी ग्रह रहता है वो फल खराब ही देता है, कोई अच्छा फल नहीं देता है। इसलिए शुक्र महाराज बैठे हुए हैं जून थर्टी तक, लेकिन मई पच्चीस के बीस के करीब करीब वो वक्री है। तो ये वक्री फल अपने लिए ख़राब गिना जाएगा, सबके लिए ख़राब गिना जाएगा, खास करके फैशन जगत, फिल्म इंडस्ट्रीज़ या हीरे जवाहरात से या जो भी ग्लैमर वगैरह जगत से जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए काफ़ी ख़राब पीरियड माना जाएगा। ऐसे और कई वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।